Hello everyone and welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। आज के इस एपिसोड में हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे एनएमडीसी के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं। बहुत ज़्यादा हम लोग यहाँ पे फंडामेंटल्स के बारे में डिस्कस नहीं करेंगे, चार्ट्स में हमारा मेन फोकस होगा, लेकिन यहाँ पे कंपनी के हम लोग हाईलाइट्स ले लेंगे और थोड़ा बहुत यहाँ पे हम लोग कंपनी के वैल्यूएशन के ऊपर भी डिस्कस करेंगे। आपको इंपॉर्टेंट चीज़ें भी यहाँ पे हम लोग को देखना जरूरी होता है, ऐसा नहीं कि सीधा प्राइस पे डिस्कशन कर लें हम लोग। एनएमडीसी अगर देखा जाए तो एनएमडीसी यहाँ पे अगर देखोगे तो मेनली माइनिंग बिजनेस के अंदर फोकस करता है। पहले एनएमडीसी एक यूनिट थी जो स्टील भी बनाता था और साथ ही साथ यहाँ पे आयरन और और आयरन पैलेट्स ये सब चीज़ें भी बनाता था और माइनिंग करता था। लेकिन आज के डेट पे यहाँ पे जो मतलब कोर बिजनेस है माइनिंग का, आयरन ओर का, इसको अलग कर दिया गया है और स्टील बिजनेस को अलग कर दिया गया है एनएमडीसी स्टील के नाम से। आपको ये चीज़ तो पता ही होगी, बहुत कॉमन न्यूज़ थी। इसके अलावा अगर आज के डेट पे अगर देखा जाए तो यहाँ पे अगर आप लोग देखोगे तो कंपनी की वैल्यूएशन वाइज अगर हम लोग बात करें तो हमें थोड़ी सी महंगी नजर आती है, क्योंकि अगर यहाँ पे प्रॉफिट ग्रोथ देखोगे, फिर से अगर आपको ये चीज़ नहीं पता है, हमारे चैनल पर नए हो तो अगर आपको नहीं पता ये चीज़ तो हम आपको बता दे रहे हैं कि अर्निंग ग्रोथ और profit growth hand to hand चलती है। अगर आपको 25% यहाँ पे अर्निंग्स ग्रोथ लॉन्गर रन में देखने के लिए मिल रही है, 3 साल, 4 साल, 5 साल, तो उतनी ही आप लोग प्रॉफिट ग्रोथ भी या कह सकते हो प्राइस ग्रोथ भी एक्सपेक्ट कर सकते हो। उससे मतलब बहुत ज़्यादा होगा तो 2-3% ऊपर चला जाएगा, अदरवाइज 2-3% नीचे चला जाएगा कभी-कभी, लेकिन शॉर्टर ड्यूरेशन में ये प्राइस मिसमैच हो जाती है और इसी प्राइस मिसमैच की वजह से हम लोग वैल्यूएशन की कैलकुलेशन करते हैं। अब यहाँ पे अगर आप लोग नोटिस करो तो 10 साल में नेगेटिव 3% यहाँ पे प्रॉफिट ग्रोथ रही है, लेकिन यहाँ पे अगर देखा जाए तो सीएजीआर प्राइस ग्रोथ में 8% की देखने के लिए हम लोग को मिली थी। यहाँ पे अगर देखा जाए 5%, 26%, 9%, 31%, इतना यहाँ पे अगर देखा जाए तो चलता है, क्योंकि नेचर ऑफ बिजनेस का भी कंपनी ऐसा है कि कंपनी के पास कैश बहुत होता है। इसके अलावा अगर देखा जाए तो टैक्सेशन वाले इशू भी यहाँ पे आते हैं, कभी-कभी गवर्नमेंट ज़्यादा टैक्सेस ले लेती है, तो इसलिए प्रॉफिट ग्रोथ उतनी नहीं आती है। बट क्योंकि कंपनी के पास प्राइस मतलब कह सकते हो कि कंपनी के पास यहाँ पे कैश रहता है, इसलिए यहाँ पे प्राइस ग्रोथ कंपैरेटिवली थोड़ी सी ज़्यादा आती है। अदरवाइज दूसरी कंपनीज में देखोगे तो इतना डिफरेंस देखने के लिए नहीं मिलता है। लेकिन इसके अलावा भी यहाँ पे अगर देखा जाए तो आज के रेट पे प्रॉफिट ग्रोथ 11% है, लेकिन उसके कंपैरिजन में प्राइस ग्रोथ कुछ ज़्यादा ही यहाँ पे ऊपर चली गई है। अब ये चीज़ हुआ है मेनली हमारे यहाँ पे लिथियम के एक्सट्रैक्शन की वजह से, क्योंकि यहाँ पे माइनिंग करती है कंपनी मिनरल्स की, और लिथियम की यहाँ पे मतलब नॉर्थ इंडिया के ही अंदर एक पूरी यहाँ पे ढूंढा गया था कि यहाँ पे रिजर्व रखा हुआ है, इसको माइन करना है, लेकिन अभी तक वो उसके अंदर प्रॉपर न्यूज़ आई नहीं है कि वो मतलब यूजेबल लिथियम है कि नहीं है। इसके अलावा अगर देखा जाए तो क-, कंपनी आज के रेट पे भी एक्सप्लोर कर रही है लिथियम की अपॉर्चुनिटीज, अभी ये कंपनी को मिली नहीं है, ना ही कोई माइन अलॉट हुआ है, ना ही कुछ हुआ है। तो अभी फिलहाल ये चीज़ प्रोसेस के अंदर है और अगर ये चीज़ नहीं हो पाती है इन फ्यूचर तो प्राइस के अंदर हम लोग करेक्शन भी देख सकते हैं। मतलब ये ग्रोथ लगातार बहुत लंबे समय तक एक्सपेक्टेशन पे नहीं जा पाएगी। अगर कंपनी ये चीज़ प्रॉफिट में नहीं बदल पाती है तो अल्टीमेटली प्राइस के अंदर गिरावट आ सकती है। अभी के लिए फिलहाल अगर हमसे पूछोगे तो इसलिए वैल्यूएशन मिसमैच है और कंपनी हम लोग को थोड़े से महंगे भाव पे नजर आ रही है।
इसके अलावा अगर यहाँ पे स्टॉक की पी देखोगे तो वो चीज़ मत देखना क्योंकि एक सिक्लिकल कंपनी है, यहाँ पे स्टॉक की पी आप कंप्लीटली इग्नोर कर सकते हो। बेसिकली आप लोग जिस हिसाब से हमने अभी बताया था नीचे, यहाँ पे अर्निंग्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ को मैच करोगे तो बेटर रहेगा थोड़ा सा। इसके अलावा यहाँ पे प्रॉफिट ग्रोथ की अगर बात की जाए दस परसेंट के आसपास, सेल्स ग्रोथ चौदह परसेंट के आसपास, तो एक बड़ी कंपनी के लिए, स्पेशली ऐसे कंपनी के लिए एक डिसेंट ग्रोथ यहाँ पे हम लोग को नजर आ रही है। इसके अलावा स्टील के अंदर डिमांड बढ़ती है तो डेफिनेटली यहाँ पे माइनिंग एक्टिविटीज भी थोड़ी सी बढ़ सकती है। तो उस हिसाब से अगर देखा जाए तो शॉर्टर रन में हम लोग को थोड़ा सा यहाँ पे एक कह सकते हो कि पॉजिटिव सेंटिमेंट्स नजर आ रहे हैं कंपनी के अंदर। इसके अलावा चार्ट्स पे देखा जाए तो चार्ट्स पे भी हम लोग को बुलिशनेस यहाँ पे नजर आ रही है। चार्ट्स के अंदर देखा जाए तो यहाँ पे प्राइस को ब्रेकआउट देने के बाद लगातार कंपनी ऊपर गई है। उसके बाद अभी यहाँ पे स्टेप से यहाँ पे कह सकते हो अभी तक के अंदर एक हम लोग को कंसोलिडेशन देखने के लिए मिला है। कंसोलिडेशन के बाद एक inverted head and shoulder pattern और उसके बाद यहाँ पे आज के रेट पे एक ब्रेकआउट देखने के लिए यहाँ पे हम लोग को डेफिनेटली नजर आ रहा है। अब यहाँ पे टारगेट्स की बात की जाए तो टारगेट्स यहाँ पे हम लोग 248 के ऊपर लेके यहाँ पे टू नाइन्टी नाइन तक का टारगेट रख सकते हैं, जो कि हमसे पूछोगे तो एक डिसेंट टारगेट है यहाँ पे अभी करेंटली अगर स्विंग ट्रेड की अगर बात की जाए। लॉन्गर रन में अगर देखा जाए तो वही चीज़ है कि थोड़ी सी कंपनी हमको महंगे भाव पे लग रही है। इसके अलावा और कुछ हमें यहाँ पे कंपनी से दिक्कत नहीं है। कंपनी यहाँ पे हमको मतलब स्टेबल नजर आती है और क्योंकि dividend वगैरह भी पे करती है, एक बार को dividend यील्ड भी देख लेते हैं, टू पॉइंट सिक्स जीरो परसेंट का यहाँ पे dividend है, तो अच्छा खासा यहाँ पे कह सकते हो एक डिसेंट रिटर्न कंपनी एटलीस्ट बना के अपने इन्वेस्टर को लॉन्ग रन में दे सकती है। लेकिन देखो कंपनी का नेचर ऑफ बिजनेस ऐसा है ना कि बहुत ज़्यादा लॉन्गर रन में आप लोग ये नहीं एक्सपेक्ट कर सकते हो कि बहुत बड़ा आपको रिटर्न प्रोवाइड करेगी। अगर ये लिथियम वाली कुछ माइनिंग वगैरह इन लोगों को मिल जाता है, वहाँ पे कंपनी कुछ कैश इन कर पाती है तो वो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी होगी। लेकिन लॉन्गर रन में अगर देखा जाए तो यहाँ पे प्राइस के अंदर उतार चढ़ाव यहाँ पे काफ़ी तेज़ी होता है और ये नेचर होता है इस बिजनेस का। तो बहुत ज़्यादा हम ये नहीं कहेंगे कि आप लोग ऐसा एक्सपेक्ट करो कि मल्टी बैगर रिटर्न आपके लिए बन जाएगा, लॉन्गर रन में आपके लिए एप्पल बन जाएगा, उस तरह की चीज़ें यहाँ पे नहीं होती है। कन्वेंशनल बिजनेस और कन्वेंशनल रिटर्न भी आपको यहाँ पे थोड़ा मतलब कह सकते हो मिलेंगे, लेकिन उससे ज़्यादा कुछ एक्सपेक्ट नहीं कर सकते यहाँ पे हम कंपनी से। अभी के लिए फिलहाल अगर देखा जाए तो एक बुलिशनेस नजर आ रही है, उस बुलिशनेस पे आप कैश इन कर सकते हो। अभी फिलहाल आपको बस इतना सी आपको थोड़ा सा गाइडेंस देंगे, किसी भी तरह की रिकमेंडेशन नहीं था, ये सिर्फ मेरा एक पर्सनल व्यू है। इसी के साथ चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना। इसके साथ साथ स्टॉप लॉस हमने नहीं बताया, अगर मार्केट यहाँ पे आती है, इसके नीचे जाती है तो कंपनी थोड़ा सा यहाँ पे दोबारा नीचे आ सकती है, साइडवेज मार्केट में दोबारा जा सकती है, इसलिए ये वाले लेवल्स को स्टॉप लॉस की तरह आप लोग ट्रीट कर सकते हो। Okay, bye.